हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम alprex tablet के बारे में जानने वाले हैं, जो कि एक नींद की दवाई है। अच्छी नींद की दवाई है। इसको किन किन कंडीशन में देना होता है, बच्चों को दे सकते हैं, बड़े को दे सकते हैं, मतलब कितनी एज तक के इन पेशेंट को हम दे सकते हैं नींद की दवाई, और ये आपको मार्केट में किन स्ट्रेंथ में मिलेगी, मतलब कितनी एम जी में मिलेगी, ये भी जानेंगे, और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसको खाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, इन सभी के बारे में बहुत ज़्यादा विस्तार से हम जानने वाले हैं। मैं हूं विकास राजपूत, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल इंडियन रेमेडी में। दोस्तों, alprex tablet जो है वो है एक नींद की दवाई, जिसे हम इंग्लिश में हिप्नोटिक्स भी कहते हैं। दोस्तों, इस दवाई का यूज़ जो है उन पेशेंट में किया जाता है जैसे कोई लंबे समय से बीमार है और उसको सोते समय एकदम वो उठ जा रहा है, उसको कोई बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, नींद नहीं आ रही है, डिप्रेस रह रहा है वो पेशेंट, उसको थकावन बहुत ज़्यादा हो रही है, नींद वगैरह नहीं आ रही है, तो क्या होता है उन लोगों को ये दवाई दी जाती है जिससे कि जो ट्रीटमेंट चल रहा है किसी भी डिजीज़ का, तो वो प्रॉपर अगर स्लीप ले पाएंगे, अगर प्रॉपर सही से आराम ले पाएंगे तो उनकी जो बीमारी है वो जल्दी ठीक हो जाएगी। इसलिए जो है alprex tablet का या फिर कोई भी नींद की दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। और इस टैबलेट का इस्तेमाल हम उन पेशेंट में करते हैं जैसे कि कोई बहुत ज़्यादा डिप्रेस चल रहा है, उसको बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई है, किसी भी प्रकार की बहुत ज़्यादा टेंशन है, और वो जो है गलत गलत थॉट ला रहा है, मरने के थॉट ला रहा है या फिर कुछ गलत करने के थॉट ला रहा है, तो जो है उन लोगों को भी ये सेडेटिव या हिप्नोटिक ड्रग दी जाती हैं, जिससे कि उसके जो दिमाग में इधर उधर का फितूर आ रहा है वो फितूर उसके दिमाग में ना आए और उसका दिमाग शांत, वो अपने आप को ठीक रख सके। इसलिए इस दवाई का वहाँ पर भी इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, एल्प्रेक्स जो है अब आपको मार्केट में zero point two five M G, zero point five M G, one M G और टू एम जी, इन सारी एम जी में आपको जो है मार्केट में मिल जाएगी। अब हम जान लेते हैं इतनी सारी एम जी जो हैं ये आपको कैसे इस्तेमाल करनी है। दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं, जैसे कोई भी अगर बीमारी होती है, जैसे आप पैरासीटामोल अगर आपका ढाई सौ एम जी से काम चल जाता है तो आप किसी पेशेंट को पाँच सौ एम जी क्यों देंगे? मानिए अगर मैं लगातार बचपन से पैरासीटामोल खाता आया हूँ तो मेरे को जो है ढाई सौ एम जी, तीन सौ एम जी, पाँच सौ एम जी जितनी भी है ये सारी दवाइयाँ आपको काम नहीं करने वाली, आपको फिर साढ़े छः सौ एम जी ही लेनी पड़ेगी। तो वही ऐसे ही नींद की दवाई का भी इफेक्ट है, zero point two five M G, zero point five M G उस पेशेंट पर वर्क नहीं करेगी जो बचपन से ही या शुरू से ही कहीं बीमारी चल रही है और वहाँ पर उसमें नींद की दवाइयाँ दे रहे हैं, तो उस पर जो है इस नींद की दवाई का इफेक्ट नहीं पड़ेगा। या फिर कोई पेशेंट जो है नशा करता है बहुत ज़्यादा, किसी भी प्रकार का नशा करता है, दारू वगैरह का, तो उस पर नींद की दवाई का इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो पहले से ही मादक पदार्थ लेता है, इसलिए उस पर जो है नींद की दवाई का इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसलिए उनको जो है ज़्यादा क्वांटिटी में देना पड़ता है, वन एम जी या टू एम जी या zero point five M G, इन जो है ये डोज दी देनी पड़ती हैं। यही वजह है कि उन लोगों को ये छोटी मोटी डोज नहीं देनी पड़ती है, ज़्यादा डोज में देना पड़ता है। दोस्तों, अब आपको देते समय कुछ सावधानियों का पालन करना है, जैसे आपको जो है कई सारी मेडिसिन इसके साथ में नहीं देनी है, आपको nind ki dava सिर्फ अकेली ही देनी है और सारी मेडिसिन के साथ में नहीं देना है, क्योंकि जो है ये इंट्रैक्शन कर सकती है, साइड इफेक्ट दे सकती है। इसलिए आपको कभी भी नींद की दवाई का इस्तेमाल करना है तो किसी भी दवाई के साथ में आप ना करें, बिल्कुल अलग ही खाएँ, एक घंटे दो घंटे बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम जान लेते हैं दोस्तों इस वीडियो में आपको जो है पेशेंट को देनी है तो कैसे आपको इस्तेमाल कराना है। इसका जो अच्छा इफेक्ट है वो है रात के समय।
जब आप सोते समय जाएं, मतलब आप जब भी कभी सोने जा रहे हैं, किसी भी समय दिन में सो रहे हैं या रात में सो रहे हैं, तो आप दे सकते हैं। मतलब वो पेशेंट जो है, जो भी इसको दवाई को खाए, वो प्रॉपर नींद ले। ये नहीं का आपने उसको nind ki dava दे दी और वो इधर उधर घूम रहा है, बाहर चक्कर काट कर आ रहा है, ऐसा नहीं है। nind ki dava खाने के बाद आपको तुरंत सोना ही है, इधर उधर कहीं नहीं जाना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको कुछ डिसऑर्डर देखने मिल सकते हैं, साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे डिजीनेस, आपको वॉमिटिंग होने लगेगी, इन सब टाइप की परेशानी आपको हो सकती हैं। और यही इसके साइड इफेक्ट हैं, जैसे वॉमिटिंग हो जाएगी, आपको नोजिया हो सकता है, आपको चक्कर आ सकते हैं, आपकी थोड़ी सी याददाश्त, मतलब आपको कुछ याद नहीं आएगा बहुत समय तक, ऐसा सब हो सकता। तो ये सारे साइड इफ़ेक्ट आपको हो सकते हैं दोस्तों। हैं दोस्तों मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, आपको कभी भी nind ki dava ऐसा नहीं खानी है, आपको हमेशा डॉक्टर के पास जाना है और डॉक्टर से कंसल्ट करना है कि मेरे को ये परेशानी है। तो डॉक्टर आपको अगर nind ki dava प्रिस्क्राइब कर रहा है तो आप खा सकते हैं, वरना ऐसे nind ki dava ना खाएँ, इससे आपको बहुत ज़्यादा परेशान। दोस्तों आपको इसकी लत लग सकती है, इसलिए आप इसका ज़्यादा इस्तेमाल ना करें और डॉक्टर के अनुसार ही करें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो में कई सारी जानकारियाँ मिल गई होंगी। अगर आपको थोड़ी सी भी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।